सब्सक्राइब कीजिए Proactive Technical को और बेल आइकन को दबाइए लेटेस्ट टेक्नोलॉजी वीडियो सबसे पहले देखने के लिए।
नमस्कार दोस्तों, मैं हर्ष आप सभी का बहुत बहुत स्वागत करता हूं Proactive Technical के एकदम फ्रेश कमाल वीडियो में। और आज का वीडियो एकदम खास होने वाला है क्योंकि आज हम बात करने वाले हैं दो ऐसी टेक्नोलॉजी के बारे में जिसको लेकर के कई सारे मिथ्स हैं और कई सारी कन्फ्यूजन्स हैं। तो हम बात कर रहे हैं उन टेक्नोलॉजी की, उनका नाम है HDR और SDR। और साथ ही में बात करने वाले हैं इन्हीं से रिलेटेड सारी डिटेल्स को लेकर के, और बात करेंगे 4K SDR के बारे में और साथ ही में 4K HDR के बारे में, और बात करेंगे कि इनमें से सबसे अच्छा कौन सा है। साथ ही में बात करेंगे कि क्या क्या खास बात हमें देखने को मिलती है HDR के अंदर SDR के मुकाबले, वीविंग एक्सपीरियंस को लेकर के, कलर्स को लेकर के सारी बात करने वाले हैं आज की इस वीडियो के अंदर। तो चलिए आज की वीडियो शुरू करते हैं। तो शुरुआत करते हैं हम सबसे पहले इन दोनों की ही फुल फॉर्म से। तो अगर हम बात करते हैं SDR की, तो इसकी जो फुल फॉर्म हमें देखने को मिलती है वो हमें Standard Dynamic Range देखने को मिलती है। साथ ही में HDR की जो फुल फॉर्म हमें देखने को मिलती है वो हमें High Dynamic Range देखने को मिलती है। और अगर हम बात करते हैं सबसे बड़े क्वेश्चन की, सबसे बड़े कंफ्यूजन की, कि इन दोनों के बीच में ही हमें क्या डिफरेंस देखने को मिलता है, यानी कि SDR और HDR दोनों के अंदर ही हमें क्या क्या डिफरेंस देखने को मिलता है। और ये दोनों ही सपोर्ट करती है 4K, यानी कि हमें 4K देखने को मिलती है HDR के अंदर भी, साथ ही में SDR के अंदर भी। तो इन दोनों में से कौन सी बेहतरीन टेक्नोलॉजी है? अगर हमें दोनों के अंदर ही 4K देखने को मिल रही है तो हम दूसरे के साथ में क्यों जाएं? तो इसी के रिगार्डिंग अगर हम बात करते हैं तो कई सारी जो ब्रांड्स है वो हमें 4K SDR और साथ ही में 4K HDR दोनों ही प्रोवाइड कराती है, यानी कि दोनों के अंदर ही हमें 4K support देखने को मिलता है। तो इसका मतलब ये बिल्कुल भी नहीं है कि दोनों के अंदर जो क्वालिटी है वो हमें बिल्कुल ही सेम देखने को मिलेगी, क्वालिटी बिल्कुल ही डिफरेंट होने वाली है। यानी कि जो मेन डिफरेंस है वो क्वालिटी का है, और उन लोगों के लिए खासकर जिनके लिए क्वालिटी काफ़ी मैटर करती है, यानी कि उन अवेयर कंज्यूमर्स के लिए जो कि क्वालिटी की तरफ काफ़ी ध्यान देते हैं। तो HDR क्यों अच्छा है SDR के मुकाबले? तो शुरुआत करते हैं हम अपने पहले डिफरेंस पॉइंट से, जो कि है डेप्थ को लेकर के, यानी कि जो डेप्थ और क्लियरिटी हमें देखने को मिलेंगी HDR के अंदर वो हमें SDR के मुकाबले काफ़ी ज़्यादा देखने को मिलती है। और साथ ही में जो कलर रिचनेस है वो भी हमें HDR के अंदर ज़्यादा देखने को मिलती है बजाय के SDR के। और इसी वजह से जो 4K experience होने वाला है इन दोनों के अंदर ही वो काफ़ी अलग अलग होने वाला है, यानी कि HDR का जो 4K experience होने वाला है वो हमें SDR के मुकाबले काफ़ी अच्छा देखने को मिलेगा। और इसी वजह से हमें ज़्यादा कॉन्ट्रास्ट देखने को मिलेगा HDR के अंदर बजाय के SDR के। और कॉन्ट्रास्ट की वजह से जो ब्लैक कलर है वो हमें ज़्यादा डार्क देखने को मिलेगा, साथ ही में जो वाइट कलर है वो हमें ज़्यादा ब्राइट देखने को मिलता है। और इसी वजह से जो ज़्यादा डिटेल्स होती है, ज़्यादा शार्पनेस होती है, वो हमें HDR के अंदर दिखाई देती है बजाय के SDR के।
और HDR के अंदर जो ब्राइटनेस हमें देखने को मिलती है वो भी हमें SDR के मुकाबले काफ़ी ज़्यादा देखने को मिलती है। और इन्हीं कुछ रीजंस की वजह से सिर्फ 4K के बेसिस पे हम जज नहीं कर सकते हैं HDR और SDR को। अगर हम बात करते हैं 4K की, तो 4K simply resolutions के लाइंस का एक नंबर शो करता है जो कि अप्रोक्सीमेटली 4000 के करीब आता है और ये हमें दोनों के अंदर ही बिल्कुल सेम देखने को मिलता है। और साथ ही में HDR के अंदर कुछ फिजिकल फैक्टर्स की मदद से हमें जो सीन्स है यानी कि हाईलाइटेड सीन्स और साथ ही में शैडो सीन्स है वो काफ़ी अच्छे देखने को मिलते हैं, यानी कि उनके अंदर हमें काफ़ी डिटेल देखने को मिलती है। और ट्रेडिशनली HDR को सिर्फ यूज़ किया जाता था फोटोग्राफी के अंदर, लेकिन रिसेंटली ये हमें देखने को मिल रहा है स्मार्टफोन्स के अंदर, टीवी के अंदर, मॉनिटर के अंदर और भी बहुत सारे डिवाइसेस के अंदर, और इसी वजह से इसको लेकर के बहुत सारी हाइप क्रिएट हुई हुई है। तो यही थे कुछ डिफरेंसेस HDR और SDR के। उम्मीद है कि इन सभी की मदद से आप समझ गए होंगे कि HDR क्यों अच्छा है SDR के मुकाबले, यानी कि HDR और SDR दोनों के अंदर ही 4K support होने के बावजूद भी जो हमें डिटेल दिखाई देती है वो हमें HDR के अंदर ज़्यादा दिखाई देती है, और साथ ही में ब्राइटनेस भी हमें ज़्यादा देखने को मिलती है HDR के अंदर, साथ ही में डेप्थ हमें ज़्यादा देखने को मिलती है, कलर रिचनेस हमें ज़्यादा देखने को मिलती है, कॉन्ट्रास्ट भी ज़्यादा देखने को मिलता है, जो कि मैंने आप सभी को बताया कि जिसकी वजह से हमें डार्क कलर यानी कि ब्लैक कलर ज़्यादा डार्क देखने को मिलता है और व्हाइट ज़्यादा ब्राइट देखने को मिलता है। तो आज की वीडियो में इतना ही। मुझे उम्मीद है दोस्तों आप सभी को वीडियो पसंद आई होगी। अगर वीडियो से रिलेटेड आपका कोई सुझाव है तो कमेंट बॉक्स में लिखना ना भूलें। अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें, और साथ ही में दबा दीजिए बेल आइकन को, क्योंकि मैं आपके लिए ऐसी वीडियोज़ लेकर के आता रहता हूँ।